दोस्तों, अगर आप लोग ऑनलाइन लर्निंग लाइसेंस बनाना चाहते हैं तो आप सभी को पता होगा कि लाइसेंस बनाने के लिए हमें ऑनलाइन टेस्ट देना पड़ता है, या यूं बोलें तो ऑनलाइन एग्जाम देना पड़ता है। तो आखिर ऑनलाइन एग्जाम होता कैसे है, किस तरह के क्वेश्चन किए जाते हैं, आप सभी के दिमाग के अंदर ये कंफ्यूजन होगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। आज हम दोस्तों इस वीडियो में लाइव आपको ऑनलाइन लर्निंग लाइसेंस का एग्जाम दिखाने वाले हैं कि किस तरह से होता है। तो दोस्तों, अभी तक से आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपके दिमाग के अंदर कोई कंफ्यूजन रह जाता है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे पूछ लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों यहाँ पे देखिए कैमरा चालू है और फ़ोटो क्लिक भी हो गया। अब क्लिक फ़ोटो होने के बाद यहाँ पे हमें प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज सबसे पहले लैंग्वेज सेलेक्ट करना है हिंदी, उसके बाद से दोनों पे टिक करके कंटिन्यू कर देना है। अभी तुरंत ही आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। देखिए ये एग्ज़ाम अभी चालू होने वाला है। देखिए हो गया, यहाँ पे क्वेश्चन आ गया। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन जो आ गया है, दुर्घटना की स्थिति में कौन सी जानकारी आपके लिए सहायक हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शंस दिखाए गए हैं, वाहन की मरम्मत, प्राथमिक उपचार, पुलिस सहायता। प्राथमिक उपचार वाला सही है। यहाँ पे देखिए कंफर्म करने के बाद ये वाला ऑप्शन सही हो गया। यहाँ पे देखिए पहला स्कोर मिल गया। अब यहाँ पे चिन्ह बता रहा है कि आराम स्थल कौन सा है, तो यहाँ पे आराम स्थल ये दूसरा वाला लग रहा है। तो देखिए यहाँ पर ये भी कंफर्म करने के बाद ये भी सही हो गया। तो टोटल यहाँ पे 2 स्कोर मिल गए हैं। देखिए यहाँ पे कौन सा चिन्ह बताता है कि पैदल चलना मना है, तो यहाँ पे पैदल चलना मना यहाँ पे तीसरा वाला लग रहा है। तो चलिए तीसरे वाले को सेलेक्ट करके कंफर्म करते हैं। यहाँ पे देखिए ये भी बिल्कुल सही हो गया। यानी टोटल दोस्तों हमें 9 क्वेश्चन के आंसर देने हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए मवेशी पूछ रहा है, तो जाहिर सी बात है तीसरा वाला सही लग रहा है, तो तीसरा वाला ही सही होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे टोटल 4 स्कोर हो जाएंगे इसको आगे बढ़ने के बाद। यहाँ पे देखिए 4 स्कोर हो गए हैं। तो यहाँ पे फिर से चिन्ह बता रहा है दोस्तों, और यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप लोगों को इस तरीके से ऑप्शन सेलेक्ट करके कंफर्म करना होता है। टोटल आपसे 15 क्वेश्चन किए जाएंगे, 15 में से 9 क्वेश्चन का आपको सही सही आंसर देना होता है। 9 क्वेश्चन का आंसर आप लोग सही सही दे देंगे तो आप लोग एग्जाम में इंस्टेंट पास हो जाएंगे और तुरंत ही आपका ड्राइविंग लाइसेंस इशू हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये फिर से क्वेश्चन कर रहा है चिन्ह दिखा करके, ठीक है, 50 से 100 मीटर की दूरी, तो पहला वाला सही है दोस्तों। यहाँ पे देखिए पहला वाला सही है जो है, लेकिन यहाँ पे देखते हैं क्या होता है। 21 पे टिक लगाया है, देखिए चौथे पे टिक किया है, पहला वाला सही था, यहाँ पे देखिए गलत हो गया। दोस्तों अगर आपका 6 क्वेश्चन गलत भी हो जाता है तो भी कुछ भी नहीं होने वाला है। अगर आप लोग 9 क्वेश्चन सही कर देते हैं तो आप लोग पास हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए फाइनली ये क्वेश्चन भी बिल्कुल सही हो गया है। टोटल यहाँ पे 6 स्कोर मिल गए हैं। अभी 8वां क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। इसमें देखिए लाइसेंस की वैधता पूछ रहा है, तो दूसरा वाला सही है दोस्तों। देखते हैं किस पे टिक करता है।
यहाँ पे दूसरा वाला ही सही है। तो दोस्तों बहुत आसान आसान क्वेश्चन किए जाते हैं। देखिए दूसरे पे इसने टिक कर दिया, बिल्कुल सही हो गया ये वाला क्वेश्चन भी। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा इजी इजी क्वेश्चन किए जाते हैं, ठीक है, बहुत ही आसानी से आप लोग पास हो जाएंगे। देखिए कितने आसान आसान क्वेश्चन यहाँ पे किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन किया गया है तो इसका जो आंसर है तीसरा वाला है। तब तक प्रतीक्षा करें जब तक कि अन्य वाहन पुल को पार ना कर ले। तो यहाँ पे देखते हैं किसको टिक करता है। तीसरा वाला इसमें सही है, तीसरे वाले को ही टिक किया, ये भी सही हो गया दोस्तों। अब देखिए टोटल स्कोर 8 हो गए हैं और ये 10वां क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। अगर इसके बाद 4 क्वेश्चन गलत हो जाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक क्वेश्चन और सही होगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे पास कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 10वें क्वेश्चन में क्या करता है ये, 10वां क्वेश्चन इनमें से कोई नहीं, तीसरा वाला सही है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए सक्सेस हो गया। देखिए दोस्तों अब ये डायरेक्ट पास कर देगा और तुरंत ही लाइसेंस अप्रूव भी हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पे देखिए पास हो गया और यहाँ पे देखिए तुरंत ही इंस्टेंट आपको नीचे आपका लर्निंग नंबर शो हो जाएगा और आपके मोबाइल पे मैसेज भी चला जाएगा कि आपके लाइसेंस को अप्रूव कर दिया गया।